बच्चों, हमने पिछली कक्षा में बात किया था कि सतत और व्यापक मूल्यांकन हिंदी शिक्षण में तो उसको हम आंतरिक तौर पर कैसे आयोजित कर सकते हैं। और मैंने बताया था कि कक्षा में जो शिक्षा दी जा रही है, जो शिक्षक पढ़ा रहे हैं, उन्हीं के द्वारा आंतरिक मूल्यांकन संभव है। वही बिल्कुल सत्रांत में नहीं, बल्कि बीच बीच में दो या तीन महीने की अवधि में अगर अच्छा है तो फिर हर हफ़्ते या पंद्रह दिन में वो जो कुछ भी पढ़ा रहे हैं उसका मूल्यांकन बच्चे से ले सकते हैं और उसको कहते हैं आंतरिक मूल्यांकन, क्योंकि वो कक्षा के अंदर हो रही है और उसी शिक्षक के द्वारा हो रही है जिस शिक्षक से विद्यार्थी हिंदी पढ़ रहे हैं। अब एक दूसरी बात है कि व्यापक मूल्यांकन भी होना चाहिए, क्योंकि आंतरिक मूल्यांकन के जो प्रश्न होते हैं वो वैकल्पिक होते हैं, वो वस्तुनिष्ठ होते हैं, तो उससे आप किसी भी विषय वस्तु का, किसी भी टॉपिक का एक छोटा आयाम ही समझ पाते हैं, जान पाते हैं। लेकिन जब आप विस्तार पूर्वक किसी प्रश्न का उत्तर जानना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि सेशन के लास्ट में परीक्षाएँ ली जाए, जिसको सत्रांत परीक्षा कहते हैं। और ऐसी परीक्षा में आप बच्चे को बड़े बड़े सवाल दे सकते हैं जो कि व्याख्या पर आधारित होते हैं, जो कि निबंध के तौर पर होते हैं, और उससे बच्चे की जो जानकारी हिंदी भाषा के बारे में है उसको आप ज़्यादा अच्छी तरह से समझ पाते हैं। तो ज़रूरी है कि सतत मूल्यांकन किया जाए और उसको बाहरी तौर पर भी किया जाए। और इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपने जो पढ़ाया है उसका आकलन व्यापक रूप में करें। मैं एक उदाहरण दे रही हूँ। अगर मैं आपसे ये पूछूँ कि भगवान श्री राम का जन्म किस स्थान में हुआ था, तो उसका उत्तर सिर्फ अयोध्या ही होगा। छोटा सा आयाम है, छोटा सा सवाल है और एक शब्द में जवाब है। लेकिन अगर मैं ये बोलूं कि भगवान श्री राम के व्यक्तित्व का चरित्र चित्रण करें, तो इसका जवाब एक शब्द में नहीं संभव है। तो उसके लिए आपको व्याख्या करनी पड़ सकती है। बहुत सारे प्रसंगों के बारे में आप बता सकते हैं, उनके व्यक्तित्व के बहुत सारे गुण के बारे में, उनके जीवन संघर्ष के बारे में बहुत सारी बातें हो सकती हैं। तो इसलिए व्यापक मूल्यांकन भी जरूरी है, जो कि सत्रांत में होता है और उसमें हम बच्चों का आकलन मूल्यांकन व्यापक स्तर पर करते हैं। दूसरी बात यह है कि इसमें ऐसे प्रश्न दिए जाते हैं व्यापक मूल्यांकन में, जो बाह्य मूल्यांकन होते हैं, जिससे बच्चे के सृजनात्मक क्षमता और चिंतन शक्ति को भी आप समझ पाएं। मैंने जैसा कि उदाहरण में बताया कि सिर्फ एक शब्द लिखना है तो वो बहुत ही छोटी बात है, बच्चा जानता है, वो एक शब्द लिख लिया। लेकिन जब उसे चरित्र चित्रण करना होता है तो वहाँ पर बच्चे के क्रिएटिविटी, सर्जनात्मक मतलब वो किस तरह से सृजन कर सकता है, किस तरह से वो लिख सकता है, व्याख्या कर सकता है, किस तरह से वो चिंतन शक्ति का प्रयोग करता है, वो सोचता है, वो अपनी भाषा का प्रयोग करता है, अपनी भाषा शैली का निर्माण करता है। तो सत्रांत परीक्षा में जब आप बड़े बड़े प्रश्न देते हैं और व्याख्यात्मक देते हैं, निबंधात्मक देते हैं, तो बच्चे को अवसर मिलता है कि वो अपने सृजन क्षमता का, अपने चिंतन शक्ति का उपयोग करे और उसके आधार पर वो उत्तर दे। तीसरी बात यह है कि जब आप आंतरिक परीक्षा लेते हैं तो उसके जो रूप होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं या एक या दो तरीके से आप ले सकते हैं। लेकिन सत्रांत परीक्षा मौखिक भी हो सकती है, लिखित भी हो सकती है और प्रायोगिक भी। आप कहेंगे हिंदी भाषा में कैसे प्रायोगिक हो, हो सकता है? अगर मैं ये कह दूं कि प्रेमचंद के किसी एक उपन्यास के घटनाक्रम को प्रोजेक्ट के माध्यम से दिखाएं, तो आप चित्र के सहारे, वो निर्मला हो, सेवा सदन हो, गोदान हो, कोई भी उनकी एक कहानी हो या नमक का दरोगा हो, पंच परमेश्वर हो, कुछ स्टोरीज आप बना सकते हैं घटनाक्रम के अनुसार और उस चार्ट पेपर के आधार पर बच्चे को पढ़ाया जा सकता है। तो बहुत सारे ऐसे भी प्रोजेक्ट वर्क हैं जो कि हिंदी में है, या हिंदी साहित्य के रीतिकाल का वर्णन कीजिए प्रोजेक्ट के माध्यम से, तो फिर आपको वो सारी जानकारी सिलसिलेवार क्रम के अनुसार बच्चे को बताना होगा। तो सत्रांत परीक्षा में जो बाहरी परीक्षा होती है उसमें कई तरह के रूप होते हैं आकलन के, मूल्यांकन के, और इससे बच्चे के जानकारी का हम पूरी तरह से आकलन कर सकते हैं, हम पूरी तरह से जान पाते हैं कि बच्चे ने क्या सीखा। उसके बाद है कि व्यापक मूल्यांकन जो प्रणाली है, बाहरी है, उसमें बच्चे का ज्ञान, बच्चे का भाव और बच्चे का उद्देश्य क्या है हिंदी भाषा शिक्षण का, वो सारी जानकारी हमें मिलती है। और साथ ही इसमें ज़रूरी नहीं है कि उसी विद्यालय के शिक्षक ही बच्चे का मूल्यांकन करें, बाहरी विद्यालय से भी आते हैं शिक्षक, तो एक निष्पक्ष आकलन मूल्यांकन संभव है। क्योंकि कभी-कभी अगर उसी विद्यालय के शिक्षक है तो प्रेम स्नेह के बलबूते थोड़ा सा इधर-उधर संभावना बनती है, पर अगर दूसरे विद्यालय से शिक्षक आते हैं तो निष्पक्ष आकलन और मूल्यांकन की संभावना होती है। तो ये कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो बाहरी मूल्यांकन जब हम करते हैं सतत और व्यापक मूल्यांकन में, तो उसके कुछ पक्ष को इस तरह के इस तरह की बातों से समझ बढ़ती है।